सचिन तिंदुलकर एक किर्केटर नहीं एक एक्टर है अच्छा हमको सिकारिया है हाँ ये बात है 2011 कि जब सचिन ने फॉरेंट एंडॉस्मेंट से आराउंड 6 करोड रुपए कमाये थे उस पर सचिन ने आटी सेक्शन एक्टी आरार के अंडर 1.7 करोड का टेक्ट डिडेक्शन किलेम किया था जो सिर्फ एक्टर्स को फॉरेंट में एक्टिंग करके कमाने पर ही मिलता है एंड सचिन ने यहां खुद को एक प्रोफेस्नल एक्टर बताया लेकिन सचिन का यह एक्टर होने का कलेम इनकम टेक्श डिपार्टमेंट वालों को सही नहीं लगा एंड यह मामला कोड तक गया लेकिन कोड का डिसीजन सचिन के फेवर में आया और कोट ने कहा कि सचीन जब भी कोई एड करते हैं तो उसमें उन्हें अपनी एक्टिंग स्किल दिखानी होती है तो सचीन एक प्रोफेस्नल एक्टर है और इस तरह सचीन ने एक्टर बनके अपना 1.7 करोर रुपया बचा लिया